गुड आफ्टरनून सेकिंड क्लास हम लोग इन्वार्मेंटल स्टडीज का चप्टर वन स्टार्ट कर रहे है चप्टर वन है माईसल्फ यानि मैं खुद या फिर मेरा परीचर या मेरे बारे में तो आप एवेस की ये वाली बुक परचेस करेंगे ये आपकी बुक है सेकिंड क्लास की बुक जिसकी राइटर है रूपा सरकार तो अभी हम इसे रीट करेंगे पेस्ट यूर फोटोग्राफ इन दा स्पेस शोन आपको अपना एक फोटोग्राफ अपनी एक पिच्चर उसको यहाँ पेस्ट करना है यानि चिपकाना है पेस्ट अफोटोग्राफ ओफ यूर बेस्ट फ्रेंड इन दा अदर स्पेस ये स्पेस यानि एक बॉक्स दिया है ये आपको एक जगा दी गई है जहां आपको अपने बेस्ट फ्रेंड की फोटो लगानी है और साथ में उसका यहाँ नाम भी लिखना है माई नेम इस डैश मेरा नाम डैश है तो आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे तो जैसे मेरा नाम शूती है तो मैं यहाँ अपना नाम लिखूंगी माई नेम इस शूती वैसे ही आप लोग अपना नाम लिखेंगे जो भी आपका नाम है वो आप इस डैश में फिल करेंगे आप लोगों को एज काउंट करना सिखाई थी वैसे ही आप यहाँ अपनी एज लिखेंगे आप जितने भी साल के हैं आप यहाँ वो लिखेंगे यहाँ कुछ बच्चे शायद एट एज के भी होंगे तो वो यहाँ लिखेंगे अपनी एज दोनों नहीं लिखने है जो आपकी एज आप वो लिखेंगे I am six or seven years old next step my address is मेरा address है address क्या होता है पता जहाँ आप रह रहे हैं वो घर कहां है उस घर का पता क्या है उसे हम address कहते हैं तो यह आप लोग अपने मुमी पापा से पूछेंगे कि आपका house number, ward number और city क्या है तो आप सभी बच्चे अपने parents से पूछेंगे और यहाँ अपना address लिखेंगे और सभी बच्चों को अपना address पता होना चाहिए सभी बच्चे से अच्छे से याद कर लेंगे मान लो किसी का है house number two तो वो लिखेंगे hno यानी house no dot यानी number house number one है या two जिसका जो भी है वो लिखेंगे फिर उसके बाद w से होता है word dot number word number इधर भी dot word number जिसका जो भी है वो लिखेंगे और फिर city का नाम जैसे हम लोग अभी उधंपूर में हैं तो हम लिखेंगे उधंपूर उधंपूर उसके बाद next है my father's name is मेरे father का नाम है mister जो भी आपके father का नाम है आप आगे अपने father का नाम लिखेंगे Same way My mother's name is मेरी मुमा का नाम क्या है? तो क्या लिखेंगे? Mother के नाम से पहले Mrs. लगता है यह आपको पहले भी बताया था Mr. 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 इस तरीके से लिखते हैं और Mrs. Mr. इस तरीके से लिखते हैं बत्चों आपकी बुक में दिया गया है The name of my father is हमने लिखा था My father's name is बुक में है The name of my father is आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं गलत तरीका ये भी नहीं है पर जब हम यहां off लगा रहे हैं name of my father off तब लगाते हैं हम जब हम किसी non-living चीज़ की बात कर रहे हैं जो चीजें जिन्दा नहीं हैं जो सास नहीं ले रही है उन चीज़ों के लिए हम off लगाते हैं father तो non-living नहीं है father तो living है तो living चीज़ों के लिए living things या living जो इनसान है हम उनके लिए apostrophe लगाते हैं जैसे यहां father लिखा हुआ है father में हम करेंगे apostrophe और s यानि father का name of my father की जगा हम लिखेंगे father's name यानि father का नाम same वैसे ही आपकी बुक में है the name of my mother is मेरी मदर का नाम dash है पर again mother जो है वो living है तो mother के साथ हम off नहीं लगाएंगे हम again यहां पर किसका यूज़ करेंगे apostrophe s का तो वैसे ही जब हम इसे लिखेंगे तो हम लिखेंगे my father's name is my mother's name is dash next है the name of my school is अब school हमारा living नहीं है non living है यह तो आप यहां off लगा सकते हैं इसे आप इस तरीखे से लिख सकते हैं तो the name of my school is आपको यहां अपने school का नाम लिखना है आपके school का नाम क्या है national academy high school आपके school का नाम है national academy high school तो यह सब भी बच्चे इसी तरीके से high school को bracket में लिखेंगे next है I study in dash class मैं dash class में पढ़ता हूँ तो अभी आप सब भी बच्चे first में नहीं है second में पहुंच गए है तो आप लोग यहां लिखेंगे I study in second class हम first को इस तरीके से लिखते थे ना one और फिर st first इस तरीके से लिखते थे पर अब आप st नहीं लगाएंगे to के साथ हमेशा and d लगता है तो आप second को इस तरीके से लिखेंगे to and d second उसके बाद next है my principal's name is इस में बच्चों फिर से ध्यान से देखो आपकी बुक में फिर से दिया गया है the name of my school principal is यहाँ पर school principal सीधे लिखा हुआ है इस तरीके से नहीं लिखते हैं हम लोग हम लोग लिखते हैं principal's name principal भी living है तो off यहाँ पर भी नहीं आएगा हम सीधे principal's apostrophe S करके लिखेंगे तो my principal's name is यहाँ आप हमारी principal माम का नाम लिखेंगे तो हमारी माम का क्या नाम है Mrs. M.I.S. dot Mrs. N.I.S.H.A. Mrs. Nisha Sharma S.H.A.R.M.A. Sharma तो हमारी माम का नाम है Mrs. Nisha Sharma Next है My class teacher's name is तो आपकी class teacher जो आपको पढ़ा रही हैं आपको उनका नाम लिखना है तो अभी आपको मैं पढ़ा रही हूँ तो आप यहाँ लिखेंगे Mrs. Shruti तो इस तरीके से आपको myself ऐसे को ठीक से लिखना है और याद से आपको यहाँ पर अपनी pictures भी लगानी है यहाँ आप अपनी picture लगाएंगे यहाँ आप अपने friend की picture यानी photograph लगाएंगे और नीचे अपने friend का नाम भी लिखेंगे Thank you